Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ अंडा भुर्जी की रेसिपी, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। अंडा भुर्जी बनाने के लिए हमने प्याज, टमाटर और हरी मिर्च को बारीक कट करके लिया है। कढ़ाई में हम डाल देते हैं सरसों का तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच जीरा, बारीक कट किया हुआ हरी मिर्च, बारीक कट किया हुआ प्याज और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके लेते हैं। एक चम्मच लहसुन और अदरक का पेस्ट और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके लेते हैं। एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, नमक स्वाद अनुसार और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके लेते हैं। और अभी इसमें हम डाल देते हैं आधा चम्मच Garam Masala और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके लेते हैं। बारीक कट किया हुआ टमाटर और इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स करके लेते हैं और इसे हम ढक के दो से तीन मिनट के लिए स्लो मीडियम फ्लेम पर पका लेते हैं ताकि टमाटर जो है वो अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर जो है वो अच्छे तरीके से सॉफ्ट हो चुका है तो अभी इसमें हम डाल देते हैं अंडा और एक एक करके हम सारे अंडे डाल देते हैं। अंडा भुर्जी को आप ब्रेड, पाव या फिर रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और काफ़ी कम समय में बनके तैयार भी हो जाता है। अंडा भुर्जी को लगातार चलाते हुए हाई फ्लेम पर आपको अच्छी तरीके से मिक्स करते रहना है ताकि ये कम्प्लीटली ड्राई हो जाए। ये अच्छी तरीके से कम्प्लीटली ड्राई हो चुका है और अंडा भुर्जी जो है वो हमारा बनकर रेडी हो चुका है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अगर आपको मेरा ये रेसिपी अच्छा लगा हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।